Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में आप जानेंगे टेली प्राइम में लेजर बनाते समय सही ग्रुप का निर्ने लिस्ट ओफ अकाउंट्स की सहायता से कैसे करें इसके पहले वाली दो वीडियो में हमने आपको बताया टेली प्राइम में कमपनी बनाना और उन्हें आल्टर तथा डिलीट करना इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं लिस्ट ओफ अकाउंट्स के बारे में साथ ही ये भी बताएंगे कि टेली में हमें लेजर बनाने और ट्रांसेक्शन्स रिकॉर्ड करने में इससे किस प्रकार से सहायता मिलती है यहां हम आपको सिर्फ इससे समझा रहे हैं आगे आने वाली वीडियो में इसका अच्छे से उप्योग करके बताएंगे आगे बढ़ने से पहले एक बहुती महतुपून बात बता देंगी शुरुवात की हमारी बेसिक लेवल की जिन दस वीडियो में हमने आपको मैन्योल अकाउंटिंग के बारे में बताया था उनमें दी गई पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में काम आएगी और यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं तो पहले उनको देख ले मैन्योल अकाउंटिंग की प्रोसेस समझाने के दौरान हमने आपको जर्नल क्या है ये पताया था Manual accounting में journal में सभी entries एक ही इस्थान पर एक के बाद एक कर दी जाती है जबकि tally ने journal entries करने के लिए अलग-अलग type के vouchers बना दिये है जैसे यदि आपने कोई माल बेचा है तो उसके लिए sales voucher यदि किसी को कोई भुक्तान किया है तो उसके लिए payment voucher इस तरह के कई vouchers बनाए हैं जिनने हम आगे समझेंगे इन vouchers की सहायता से आप tally में अपने transactions record कर सकते हैं कहने का तात पर यह है कि manual accounting में जो काम journal में होता है tally में वो काम vouchers की सहायता से होता है manual accounting की process में हमने ये भी देखा था कि journal में transactions record करने के पाद खाते बनाए जाते हैं और journal में record किये गए transactions की posting उन खातों में की जाती है किन्तो tally में ऐसा नहीं होता है इसमें पहले खाते यानि ledgers बनाए जाते हैं और फिर जैसे ही हम voucher में transactions record करते हैं संबंधित ledger में उसकी posting अपने आप हो जाती है manual accounting की process के अंतरगत ही हमने आपको trial balance बनाना बताया था और उसमें एक जैसे खातों को छांट कर किसी एक group में रखना भी बताया था tally ने इस काम को भी आसान कर दिया है अब हमें खातों को छांट कर किसी group में नहीं रखना होता बलकि tally ने पहले से ही हमें कई group बना कर दे दिये है हमें सिर्फ उनके अंतरगत खाते खोलना होते है अब सवाल ये है कि हमें ये कैसे मालूम होगा कि कौन सा खाता किस group में खोलना है इसके लिए हमने आपको पहले की वीडियोज में बहुत सारी परिभाशाइं बताई है उनके आधार पर आप ये निरने कर सकते हैं और फिर भी यदि आपको दिक्कत आ रही है तो हमने एक चार्ट बनाया है जिसका शीर्षक है list of accounts आप इसकी साहिता ले सकते हैं list of accounts से आशे व्यवसाए में उपयोग होने वाले खातों की list से है जैसा कि आप इस चार्ट में देख रहे हैं इसमें सबसे पहले कॉलम में nature of account है उसके बाद group और subgroup हैं और आखिरी कॉलम में खातों की नाम या उनके विवरण हैं जो इन group या subgroup के अंतरगत खोले जाना है इसे हम एक उताहरण से समझ लेते हैं आपको assets की परिभाशा याद होगी उसमें हमने बताया था कि assets तो प्रकार की हो सकती है fixed assets और current assets अब यहां चार्ट में देखिए ये दोनों दिखाई पढ़ रहे हैं और साथ ही टेली ने assets में कुछ group और बना दिये हैं वे भी यहां दिखाई पढ़ रहे हैं अब जैसे ही right side में आगे बढ़ेंगे देखिए टेली ने हमारी सुविधा के लिए current assets के अंतरगत भी कुछ subgroups बना दिये हैं और आगे बढ़ते हैं यहां पर इसपश्ट हो रहा है कि इन subgroups और groups के अंतरगत किस प्रकार के या कौन से खाते आएंगे इस chart को आप इस तरह भी देख सकते हैं कि सबसे पहले आपकी आवश्यक्ता क्या है वो name of accounts which is covered under these groups में देखें तो आपको यह इसपश्ट होगा कि हमें किस type के ledger की जरूरत है उसके बाद फिर left side में पढ़ें और देखें कि यह ledger किस ग्रूप या सब ग्रूप के अंतरगत बनाना है चलिए इस अच्छे से समझने के लिए कुछ अधारण देख लेते हैं देखें प्रोप्राइटर्स कैपिटल अकाउंट, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, शेर कैपिटल अकाउंट, ड्रॉइंग अकाउंट आदी के खाते कैपिटल अकाउंट ग्रूप में बनेंगे जिन भी व्यापारियों से आप उधारमाल खरीते हैं उन सभी के खाते संडरी creditors सब ग्रूप में बनेंगे आपके जितने भी बैंकों में saving या current account होंगे वे सभी bank accounts सब ग्रूप में बनेंगे सभी स्थाई समपतियों जैसे building, furniture, computers, mobile इत्यादी के खाते fixed assets ग्रूप में बनेंगे हमारे सभी sales account, sales accounts group में बनेंगे यहां आपको एक confusion हो रहा होगा कि खाते का नाम भी sales account और group का नाम भी sales accounts तो क्या ये सही है? जी हाँ, सही है इसे समझ लेते हैं, मान लेजे हमारा बड़ा व्यापार है जिसमें हम electronics items, furniture और clothes रखते हैं और हम इन सभी का हिसाब अलग-अलग देखना चाहते हैं, तो हमारे sales account के नाम इस तरह हो सकते हैं electronic sales account, furniture sales account और clothes sales account पर ये सभी खाते sales accounts group के अंतरगत ही बनेंगे हमारा व्यापार छोटा है, इसलिए हम इस तरह के अलग-अलग खाते ना खोल कर एक ही खाता sales account के नाम से बना रहे हैं, जो कि sales account group के अंतरगत बनेगा हमारा ये चार्ट बनेने का उद्दिश्य मातर आपको ये समझाने का प्रयास है कि किस type के खाते, किस group या सब group के अंदर खोले जाते हैं इनमें आप अपने आवशक्ता अनुसार परिवर्तन भी कर सकते हैं अब यहां हमने type of account का column और जोड़ दिया है जिसमें हमने खातों के प्रकार बताए हैं खाते यानि accounts कितने प्रकार के होते हैं ये हमने आपको manual accounting की process में समझाया था इससे ये लाब होगा कि transaction record करते समय यदि आप confuse हो रहे हूँ कि कौन सा खाता किस प्रकार का है जैसे personal, real या nominal तो ये जानने के लिए आप इस chart की सहायता ले सकते हैं खाते का प्रकार जानने के बाद आप आसानी से golden rules of accounting जिसके बारे में हमने आपको manual accounting की process के अंतरगत समझाया था उसका उपयोग करके आप ये निर्ने कर पाएंगे कि transactions record करते समय कौन सा खाता debit होगा और कौन सा खाता credit होगा इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं मान लीजे व्यापार का स्वामी 10,000 रुपे नकत पुझी लाया अब सबसे पहला सवाल है कि हमें ये देखना है कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं transaction को ध्यान से देखें यहाँ नकती आई है तो ये हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं नकती कौन लाया है व्यापार का स्वामी नकती लाया है जैसा कि हमने आपको capital की परिभाशे में बताया था कि जब कोई व्यापार में कोई संपती या माल या नकती लाता है तो ये उसकी पुझी कहलाती है तो ये हुआ हमारा दूसरा खाता, यानि इस ट्रांजेक्शन से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं, नगदी यानि कैश और पूंजी यानि क्यापिटल, अब दूसरा सवाल है कि ये खाते किस प्रकार के हैं, अब यहाँ चार्ट में देखिए, नगदी का खाता रियल अक तो ये यहाँ पर हम golden rules of accounting के हिसाब से देखें, तो personal account के अंतरगत पूंजी आई, यानि प्राप्थ हुई, तो हमें देने वाला हुआ capital account, और golden rules of accounting के आधार पर इसका नियम है, देने वाले को credit करो, मतलब capital account credit होगा, अब हम देखते हैं दूसरा खाता, जो real account के अंतरगत cash क है, उस पर भी golden rules of accounting के क्या नियम है, ये देख लेते हैं, इसके अनुसार जो वस्तु व्यापार में आये उसे debit करो, चूंकि cash व्यापार में आया है, इसलिए cash account debit होगा, जब आप नेने कर चुके हों कि कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit, तो इसे confirm करने का एक तरीका और भी है, वो भी हम आपको बता देते हैं, यहां हमने increase और decrease के दो columns और जोड़ दिये हैं, इसकी सायता से भी आप ये जान सकते हैं कि खाते के nature के हिसाब से संबंदित खाते के amount के increase या decrease होने की स्थिती में उस खाते को debit करेंगे या credit करेंगे, हमने आपको समझाने के लिए जो उ पुझी लाया, इसमें हम देख रहे हैं कि हमारी books में पुझी पढ़ेगी और नगदी आई है तो cash भी बढ़ेगा, चलिए increase और decrease columns की सायता से समझ लेते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं कि capital account liabilities के अंदर आता है, और यदि capital आई है, मतलब increase हुई, तो यहां capital account credit होगा, यहां cash account debit होगा, इस तरह से हमने confirm किया कि कौन सा खाता debit होगा और कौन सा खाता credit होगा, चलिए, अब हम अपने इस chart को tally के नजरिये से दिखते हैं, टैली ने accounts के nature के आधार पर इसे 28 groups में बाटा हैं, जिसमें 15 primary यानि मुख्य groups हैं, और 13 subgroups हैं, इन 15 primary groups में से 9 groups balance sheet से समबंधित हैं, तथा 6 groups profit and loss account से समबंधित हैं, प्रायस अभी की जरूरत के ledgers इन group या subgroup के अंतरगत बन जाते हैं, फिर भी यदि आप चाहें, तो अपनी जरूरत के अनुसार नए group या subgroup बना सकते हैं, और बने हुए group या subgroup में परिबर्दन कर सकते हैं, अब सवाल उठता है कि list of accounts की सायता से tally में ledger कैसे बनाए जाते हैं, तो ये हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे, list of accounts का PDF हमने इस वीडियो के नीचे भी दिया है, आप चाहें तो उसे डाउनलोड कर लें, कर में एकर आपको स्वाल इसानि कर वाल कर लेंदेश की कि प्राइस वियो में आपको की बताएंगे तो ये जा आपको सकता है,